Hello student, how are you? I hope you like and share my videos as well as subscribe my channel. तो आज का जो हमारा टॉपिक है स्टूडेंट वो है DYNAMICS। तो DYNAMICS ये जो टॉपिक है ये plus one plus two science stream के लिए जो फिजिक्स में है, और आज इसको हम पढ़ेंगे। ये बी और B S C second year का बहुत ही एक कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो इसमें DYNAMICS में हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे MOTION WITH CONSTANT ACCELERATION। जो आज का हमारा टॉपिक है वो है MOTION WITH CONSTANT ACCELERATION। तो पहली बात हम देखते हैं कि ACCELERATION क्या होता है हमारा। ओके स्टूडेंट, ACCELERATION क्या होता है हमारा? तो ACCELERATION होता है हमारा वेलोसिटी चेंज विद टाइम, मतलब वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो दिस इज आवर ACCELERATION। तो इसको हमने ये पढ़ा हुआ है कि ACCELERATION हमें पता है कि ये चीज़ होती है ACCELERATION की वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो स्टूडेंट जो हमारा टॉपिक है MOTION WITH CONSTANT VELOCITY, मतलब जैसे कि कोई भी इसके बारे हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं कि इसके बारे हम क्या बात करेंगे कि कोई भी एक कोई भी ऑब्जेक्ट है वो एक मोशन तो कर रहा है, वो मूव कर रहा है, लेकिन उसकी जो वेलोसिटी है वो हर एक पॉइंट पे सेम है। हम कह सकते हैं उसकी जो वेलोसिटी चेंज हो रही है वो हर एक पॉइंट पे सेम है, या, या फिर हम कह सकते हैं कि वेलोसिटी चेंज ही नहीं हो रही है, सेम है। अगर क्या है ACCELERATION वेलोसिटी क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर एक्सेल वेलोसिटी चेंज नहीं होती तो ACCELERATION भी चेंज नहीं होगा, जाहिर सी बात है, हमें चल गया ना पता, क्योंकि जो ACCELERATION है वो वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब ये है जैसे कि मैं कहूँ कि कोई चीज़ है, कि कोई ऑब्जेक्ट है, उसकी जो पोजीशन है प्रेजेंट टाइम पे वो इस पॉइंट पे है, और हमने क्या पढ़ना है कि MOTION WITH CONSTANT ACCELERATION में हमने भविष्यवाणी करनी है, हमने जो अपनी है प्रेडिक्शन करनी है कि अगर इस प्रेजेंट टाइम पे उसकी जो पोजीशन इस पॉइंट पे है तो आफ्टर वन आवर बाद क्या हम कह सकते हैं वन आवर या टेन मिनट्स बाद उसकी जो पोजीशन कहाँ होगी। तो ये हमने प्रिडिक्शंस करनी है और उसके बारे में हम उसको अगर फाइंड करते हैं तो हम अगर कह सकते हैं कि अगर उसका ACCELERATION कांस्टेंट है तो हम करेक्टली बता, बता सकते हैं कि वो वन आवर बाद या टेन मिनट्स बाद वो ऑब्जेक्ट किस पॉइंट पे होगा। मान लो कि इस पॉइंट पे होगा, अगर इस पॉइंट पे वो ऑब्जेक्ट है प्रेजेंट टाइम पे तो टेन मिनट्स बाद हम लेट कर सकते हैं वो कोई इस पॉइंट पे होगा। तो ऐसी ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो हम ACCELERATION में पढ़ते हैं, जो CONSTANT ACCELERATION होता है। तो स्टूडेंट तो जो CONSTANT ACCELERATION मीन्स क्या हुआ, हमें, मैंने आपको बता दिया कि ACCELERATION चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। अब जैसे मैं मान लूं कि एग्जांपल रख लूं कि if an object displace 5 metre in 2 second, कि कोई ऑब्जेक्ट है, कोई चीज है, वो डिस्प्लेस्ड हो रही है, ठीक है, 5 मीटर इन 2 सेकेंड, ठीक है, कि 5 मीटर में वो दो से, मतलब I am sorry 2 second में वो 5 मीटर डिस्प्लेस्ड हो रही है। तो हम ये कह, कह सकते हैं कि नेक्स्ट 2 सेकेंड, कि आफ्टर फोर, 4 सेकेंड वो ऑब्जेक्ट कितने मीटर डिस्प्लेस होगा, ठीक है ना। आप फिर सुने कि कोई ऑब्जेक्ट है वो 5 मीटर 2 सेकंड में डिस्प्लेस हो रहा है, मतलब अपनी जगह से मूव करके दूसरी पॉइंट पे जा रहा है। अगर इस जगह पे है प्रेजेंट टाइम पे, तो आफ्टर 2 सेकंड बाद वो यहाँ पहुंच जाता है। मान लो ये 5 मीटर डिस्टेंस है। क्या आपको मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा प्रैक्टिकल्स करके कि कोई ऑब्जेक्ट है, ये ए पॉइंट पे है, मतलब एट अ प्रेजेंट टाइम वो ए पॉइंट पे है ऑब्जेक्ट, और ये डिस्टेंस है ये कितना है हमारा 5 metre. After 2 second, after 2 second वो बी पॉइंट पे आ जाता है, ठीक है, ये हमें गिवन है। अब हम कहेंगे अगेन फर्दर 2 सेकेंड, ये सी पॉइंट है, अगेन फर्दर 2 सेकेंड वो कितने डिस्टेंस पे होगा, वो कितना डिस्टेंस तय करेगा, कवर करेगा, तो हम कह सकते हैं अगेन वो 5 मीटर ही डिस्टेंस कवर करेगा। और वो कब कवर करेगा 5 मीटर डिस्टेंस, जब उसका ACCELERATION कांस्टेंट होगा, जब उसकी वेलोसिटी जो चेंज हो रही है वो चेंज होगी, मतलब हर एक पॉइंट पे 9.8 या फिर 10.8 मीटर, हम कह सकते हैं कि हर एक पॉइंट पे सेम चेंज हो रही है। जैसे कि जो ग्रेविटी वाला केस है, फ्री फॉल वाला केस है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर फॉल करती है ऊपर से इस डायरेक्शन में, बिलो डायरेक्शन में, तो वो क्या होता है कि उसकी जो वेलोसिटी चेंज होती है वो हर एक पॉइंट पे कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो वहां पर क्या है, वो भी एक CONSTANT ACCELERATION वाला केस है कि MOTION WITH CONSTANT ACCELERATION, कोई चीज फॉल करती है तो उसकी स्पीड कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड, बट वहां पर हम ACCELERATION नहीं बोलते, वहां उसका नाम क्या है, ग्रेविटी, ठीक है, स्मॉल जी से जिसको हम डिनोट करते हैं। तो आपको इसके बारे में समझ आ गया होगा। अब मैं आगे बात करता हूं कि अगर कोई चीज है जो CONSTANT ACCELERATION है, तो जो एवरेज ACCELERATION हुआ एवरेज एक्सेलरेशन हुआ वो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के बराबर होगा। कि जो अगर किसी ऑब्जेक्ट का वो CONSTANT ACCELERATION से मूव कर रहा है तो उसका जो एवरेज एक्सेलरेशन है वो उसके इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के इक्वल होगा। ये कैसे होगा? जैसे कि कोई चीज, मैं मान लो ग्रेविटी वाला केस लेता हूं कि कोई ऑब्जेक्ट है वो फॉल कर रहा है, तो स्टूडेंट क्या है जो वो फॉल कर रहा है तो उसका एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस की मैं पहले बात करता हूं कि इंस्टेंटेनियस क्या है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट पे उसका एक्सेलरेशन कितना है। ठीक है, कि अगर मैं मान लूं, अगर मैं इसकी बात कर लूं कि अगर कोई एक ऑब्जेक्ट गिर रहा है, ठीक है, और उसका पर्टिकुलर पॉइंट पे यहाँ मान लिया कि उसकी जो एक्सेलरेशन है, कि उसका वेलोसिटी है वो कितना है, तो मैं कह देता हूं कि 9.8 है। ठीक है, और अगर मैं कह दूं कि उसका एवरेज एक्सेलरेशन कितना है, कि मान लो एवरेज का मतलब कि मैंने दो पॉइंट सेलेक्ट किए और इन दोनों के बीच में जो एक्सेलरेशन है, एवरेज कैसे निकालते हैं हम, जैसे यहाँ पर 9.8 है और यहाँ पर भी 9.8 है, इन दोनों को हम ऐड करके अपॉन टू के साथ डिवाइड करते हैं, अपॉन टू करते हैं ना, तो वो क्या है, हमें 9.8 ही आएगा। तो हम कह सकते हैं कि MOTION WITH CONSTANT ACCELERATION के केस में जो एवरेज एक्सेलरेशन होता है वो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन के बराबर होता है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहां तक आई होप आपको समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा और, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैंने वहां पर डार्क डॉट बना दिए हैं। अब क्या स्टूडेंट, जो थर्ड मैं डॉट बनाने आ रहा हूं वो क्या है, एक हमारा मान लो कोई चीज, कोई ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रही है, और जब वो मूव कर रही है तो उसका जो इनिशियल टाइम होगा मान लो टी वन, वो कितना है, ज़ीरो है। और यहाँ पर जो हमारी इनिशियल वेलोसिटी है, हम इनिशियल वेलोसिटी को यहाँ पर u से डिनोट करेंगे, u से लिखेंगे u, इनिशियल वेलोसिटी। और जो टी टू आफ्टर कुछ टाइम के बाद जो टी टू टाइम है, एक पर्टिकुलर पॉइंट टाइम ले लेते हैं, वहां पर जो वेलोसिटी होगी स्टूडेंट हमारी वो होगी स्मॉल v। ठीक है, तो इसको आप देख लो, ये क्या है हमारी u क्या है इनिशियल वेलोसिटी और v क्या है फाइनल वेलोसिटी। ठीक है स्टूडेंट, अब अगर मैं एवरेज एक्सेलरेशन निकालूं, ये कह सकते हैं कि मैं एक्सेलरेशन निकालूं, तो जो एक्सेलरेशन हमारा होगा इस केस के अंडर I am sorry, यहाँ थोड़ी स्पेलिंग गलत होगी, अब सही होगी। तो एक्सेलरेशन जो हमारा होगा वो होगा final velocity minus initial velocity upon time, time t. Okay student, और हमें पता है कि हम यहाँ पर एक्सेलरेशन को, एक्चुअली आपको पता ही होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कई बुक में एक्सेलरेशन को एफ से डिनोट किया गया है, हम यहाँ करेंगे ए से डिनोट करेंगे। तो यहाँ पर जो एक्सेलरेशन है मैंने उसको ए से कर लिया डिनोट, कि मैं एक्सेलरेशन को ए भी लिख सकता हूँ, ठीक है ना स्टूडेंट। अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, आप देखो फिर मेरा मतलब क्या कहने का कुछ ऐसा हुआ, आप देखो, ठीक है। अब इससे मैं बनाऊंगा एक फॉर्मूला, तो क्या बनाऊंगा देखो, जो फॉर्मूला होगा हमारा उसको मैं थोड़ा डॉट पा लेता हूँ कि वो पर्टिकुलर फॉर्मूला है, इंपॉर्टेंट है। तो देखो मैं इससे बनाऊंगा v equal to u plus A T. Okay, ये फॉर्मूला आपने देखा भी होगा, काफी बार देखा होगा आपने, छोटी क्लासों में पढ़ा भी होगा। तो वो फॉर्मूला यहां से बना कि v t को मैंने उस साइड भेज दिया क्रॉस मल्टीप्लाई से, तो ए टी हो गया, और u माइनस का था इसको मैंने इस साइड भेज दिया तो ये होगा प्लस का होता है u प्लस ए टी। तो आप करके देख सकते हो, ठीक है स्टूडेंट। और ये सब है, अगर आपको इतनी बातें पता है, कई स्टूडेंट्स को पता होगी, तो आप इस वीडियो को आगे जो इम्पोर्टेंट बातें आने वाली हैं उसमें स्किप कर सकते हो, इस पार्ट को छोड़ सकते हो। आगे जो वीडियोस हैं उसमें आप कर सकते हो कि ये जो मैं बता रहा हूँ, ये जो बिगिनर्स हैं उनके लिए भी मैं बता रहा हूँ कि जो शुरू से भी न्यू न्यू आए हैं, उनको कुछ नहीं पता, उनके लिए। तो आप, आप भी समझो, अगर आपको थोड़ी और नॉलेज बढ़ जाएगी और क्या है। और जो ये इक्वेशन है ना स्टूडेंट, ये दो कंडीशन में वैलिड है। जो ये है इक्वेशन, हमने क्या पता किया कि ये जो इक्वेशन है यहाँ पर क्या है, हम बात कर रहे हैं कि मोशन विद constant acceleration. तो ये जो इक्वेशन है ये दो कंडीशन में जो मतलब वैलिड है, बेशक जो हमारा एक्सेलरेशन वो कांस्टेंट हो या फिर ना हो। तो यहाँ लिख देते हैं this equation is valid when acceleration a पा लेते हैं is constant as well as acceleration is not constant. Okay student, बेशक एक्सेलरेशन कांस्टेंट ना हो या एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो तो ये इक्वेशन हर जगह वैलिड है, लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं कि एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो हम इस इक्वेशन की यूज करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो मैंने आपकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दिया, तो आगे हम केस पढ़ते हैं इसके बारे फिर।
और प्यारे बच्चों, एक और फॉर्मूला है, वो है कि जो हमारी वेलोसिटी जो एवरेज निकालेंगे हम, वेलोसिटी जो हमारी है एवरेज निकालेंगे, तो उसको हम उसके ऊपर जो v के ऊपर जो बार लगाते हैं उससे भी नोट करते हैं। वो क्या होता है हमारा फॉर्मूला, वो होता है equal to u plus v upon two. U क्या है इनिशियल वेलोसिटी, ये क्या है v क्या है फाइनल वेलोसिटी अपॉन टू। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने डायरेक्ट लिख दिया, आगे हम इसको होलोली प्रूव करेंगे। पहले हम जितने फॉर्मूले हैं तीन चार वो लिख लेते हैं, थोड़ा सा इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले लेते हैं, थोड़ी थोड़ी बातें कर लेते हैं, इसको हम अच्छी तरह करेंगे और कुछ हम लास्ट में क्वेश्चंस भी करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो अब स्टूडेंट हम बात करते हैं डिस्प्लेसमेंट की। तो स्टूडेंट जो डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला थोड़ा सा हम यहाँ लिख लेते हैं, क्या है, x naught, x naught plus v bar t. और अभी हमने पीछे पढ़ा कि वी बार क्या होता है, u plus v upon two, तो यहाँ हम पुट कर देंगे वही वैल्यू। तो यहाँ पर क्या आएगा, x naught plus u plus v upon two. उसके बाद हम आगे करते हैं, यहीं कर देते हैं, ये हो जाएगा x equal to x naught plus, इसको हम जो t का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हो जाएगा स्टूडेंट हमारा u t upon two plus v t upon two. ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारा हो गया यू टी अपॉन टू या वी टी अपॉन टू। उसके बाद स्टूडेंट हम ऐसे करते हैं, थोड़ा सा इसको थोड़ा और इजी बनाने के लिए हम ये स्टेप काट देते हैं अभी, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। हम क्या करते हैं, इसको यूज़ करते हैं x equal to x naught जो मैं ऊपर लिखा है। अब देखो जो मैंने यहाँ पर v v मैंने लिखा है कि v क्या है, तो मैं थोड़ा आपको दिखाता हूँ। V का साइन मैंने थोड़ा चेंज कर दिया था। V क्या है, v plus v equal to u plus a t. तो अगर मैं यहाँ पर जो v है, यहाँ पर मैं अगर ये वैल्यू पुट कर दूँ तो मेरी और इक्वेशन इजी हो जाएगी। तो ये क्या है, u plus u plus a t upon two t. और ये क्या बन जाएगा स्टूडेंट हमारा, देखो आप, x equal to x naught plus two u plus a t upon two into t. Okay student, अब इसको हमने और थोड़ा इजी करना है। देखो हम यहाँ कर लेते हैं कि x इक्वल टू, ठीक है, x नॉट सेम लिखा मैंने, यहाँ भी टू है यहाँ भी टू है, तो ये कट जाएगा और ये t इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा u t देखो यहाँ पर क्या ए है या टी है, और यहाँ पर कोई टू ऊपर है नहीं, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टू और ए टी के टी के साथ टी मल्टीप्लाई होगा तो ये होगा टी स्क्वायर। तो स्टूडेंट हमारी एक इक्वेशन हमारी ये रिक्वायर्ड आ गई। तो यहाँ तक अभी हम तीन इक्वेशन निकाल चुके, मतलब निकाल चुके हैं, पहली ये वाली, दूसरी ये वाली और तीसरी ये वाली। ठीक है स्टूडेंट, अब हम इससे जो हमारी इक्वेशन है, जो हमने ये इक्वेशन ली थी, मैं आपको बता दूं कि ये जो इक्वेशन है हमारी, इससे हम क्या करेंगे, एक और इक्वेशन बनाएंगे। वो कैसे बनाएंगे तो अब हम देखते हैं। स्टूडेंट एक तो इक्वेशन ये होगी हमारी। अब क्या है कि जो ये इक्वेशन मैं दोबारा लिख लेता हूँ यहाँ पर, x naught plus u plus v upon two t, इसका काम तो यहाँ खत्म हो गया, ये अब न्यू इक्वेशन बनाने जा रहा हूँ मैं। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पर मैं थोड़ा स्टार बना देता हूँ। अब ये क्या करना है, यहाँ से हम टी फाइंड करेंगे। जो ये हमारी मैंने फर्स्ट इक्वेशन निकाली थी, यहाँ से हम टी फाइंड करेंगे। तो टी क्या आएगा, यू इस साइड चल जाएगा लेफ्ट हैंड साइड, तो ये क्या आएगा v minus u upon a. तो जहाँ पर टी है यहाँ मैं पुट कर दूंगा x equal to x naught, okay student, plus u plus v तो वैसे ही रहेगा, जहाँ टी है वहां मैं पुट करूंगा v minus u upon a. Okay student, इसको मैं फिर सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा एक्स नॉट प्लस, देखो u plus v and v minus u, तो एक फॉर्मूला नहीं बन गया v minus u and v plus u, a minus b और ए प्लस बी का फॉर्मूला है जो इनटू में, वो क्या बन गया a square minus b square. ये सब हम जानते हैं ना ये वाला formula, a square minus b square, a plus b and a minus b. Okay student, तो ये फॉर्मूला यहाँ बन गया। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ इसको देख के हम देख सकते हैं v square minus u square, नीचे क्या है टू, यहाँ क्या है ए, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू ए। ओके स्टूडेंट, अब क्या है, अब आप देखो अगर मैं ये x और x को इकट्ठे कर लूँ, मतलब x नोट को मैं उस साइड भेज दूं तो ये क्या बनेगा, देखो आप, तो एक दो लाइन रह गई तो मैंने आगे नहीं करा, मैं यहीं लिख देता हूँ आपको थोड़ा थोड़ा करके आपको समझ आए, क्योंकि अगर चेंज करूंगा तो फिर आपको समझ नहीं आएगा। देखो x को मैं ऐसे लिखता हूँ, x ये वाला पोर्शन यहाँ लिख रहा हूँ और माइनस एक्स नोट कर देता हूँ, ये मैं x को मैंने इस साइड भेज तो हो गया minus x naught. Okay student, अब क्या है, यहाँ क्या है v square minus u square upon two a, इसको मैं आगे सॉल्व करता हूँ। अब मैं टू ए को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई से इस साइड भेज देता हूँ, तो ये बन गया क्या, v square minus u square equal to two a x minus x naught. Okay student, अब मैं क्या करता हूँ स्टूडेंट कि मैं ये जो वी स्क्वायर को यहाँ रखता हूँ, ये माइनस यू स्क्वायर को उस साइड भेज देता हूँ, तो ये बन गया v square equal to U square plus two a x minus x naught. तो स्टूडेंट एक हमारी रिक्वायर्ड इक्वेशन ये बन गई। ओके स्टूडेंट, तो ये हमारे पास चार इक्वेशन हो गई अब। कौन सी? पहली ये वाली, मतलब हम दूसरी ये वाली, तीसरी ये वाली इक्वेशन, आई एम सॉरी तीसरी ये वाली इक्वेशन और चौथी ये वाली इक्वेशन। ठीक है स्टूडेंट, तो हमारे पास अब चार इक्वेशन हो चुकी हैं। तो इसको वन टू एक ये भी मान लेते हैं इक्वेशन, इसकी हमने सोल्व करी है। तो यहाँ पर जो हम आगे यूज करेंगे, हम यूज करेंगे इस वाली इक्वेशन का, ये जो मैं लिखी ये वाली इक्वेशन का, और ये थर्ड वाली इक्वेशन का, और ये फोर्थ वाली। ठीक है स्टूडेंट, तो ये चार इक्वेशन हमारी मस्ट है। इसको मैं देखता हूँ अभी क्या है इसमें। तो स्टूडेंट जो हमने पीछे अभी चार इक्वेशन निकाली, उसमें क्या है स्टूडेंट, हमारे पास हर इक्वेशन में कुछ पैरामीटर्स हैं। ये जो इक्वेशन है ये पैरामीटर्स की बनी हुई है। तो स्टूडेंट जो हमारे पास क्वेश्चंस आएंगे उसमें क्या होगा कि हमें तीन पैरामीटर्स दिए होंगे, वो एक पूछा जाएगा कि ये फाइंड करो, जो फोर्थ पैरामीटर है, जो लास्ट पैरामीटर है वो फाइंड करो। जैसे कि फर्स्ट जो हमारी क्वेश्चन है वो थी v equal to u plus a t. तो स्टूडेंट, तो स्टूडेंट इसमें क्या है, v है हमारे पास, ठीक है, जो हमारा फाइनल वेलोसिटी है, और हमारे पास a है, a के एक्सेलरेशन है हमारा, ठीक है ना, और हमारे पास t है, यहाँ हमारे पास x नहीं है। तो हमारे पास ऐसा इक्वेशन आएगी या ऐसा क्वेश्चन हम कह सकते हैं, इसमें हमें तीन पैरामीटर दिए होंगे, हमें पता करना होगा कि x फाइंड करो। <coughs> आई एम सॉरी, अब जो हमारा ये जो क्वेश्चन है, अभी देखो इसको, इसमें कि हमारे जो पैरामीटर है, एक तो x है, लिख लेते हैं, ये हमारे, आई एम सॉरी, ये इक्वेशन हमारी जो, उसके पास, उसके बाद हमारे क्या है, यहाँ पर हमारे पास वेलोसिटी है, ओके, उसके बाद हमारे पास क्या है कि टाइम है, t है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास यहाँ पर क्या नहीं है, हमारे पास एक्सेलरेशन नहीं है, ठीक है। तो हमें इसमें क्या होगा, कुछ ऐसी क्वेश्चन आ जाएगी, हमें तीन वेरिएबल्स दिए होंगे या तीन पैरामीटर्स दिए होंगे, उसमें हमें पता होगा कि एक्सेलरेशन पता करो, तो हमने ये इक्वेशन यूज करनी है। सिमिलरली यहाँ पर क्या है कि हमारे पास x दिया हुआ है और हमारे पास यहाँ पर a भी दिया हुआ है एंड t भी दिया हुआ है, यहाँ पर हमारे पास v नहीं दिया हुआ, जो हमारी फाइनल वेलोसिटी है, तो वो नहीं हमें पता यहाँ पर। तो अगर हमारे पास कोई क्वेश्चन आ जाए कि इसमें ये तीन वेरिएबल्स हों और वेलोसिटी ना हो, वेलोसिटी ना हो, हमारे पास डिस्टेंस हो, या हम कह, कह सकते हैं इस लैंग्वेज में डिस्प्लेसमेंट हो, एक्सेलरेशन हो, टाइम हो और वेलोसिटी ना हो, तो हम ये इक्वेशन यूज करेंगे। और इस केस में हमारे पास अगर मान लो डिस्टेंस भी है ओके, हमारे पास एक्सेलरेशन भी है, हमारे पास v भी है, मतलब फाइनल वेलोसिटी भी है, तो यहाँ पर हमारे पास टाइम नहीं होगा और ये हमने यहाँ पर टाइम पता करना है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये मैंने आपको थोड़ा याद रखने के लिए ये, ये मैंने करवा दिया आपको। और स्टूडेंट अगर कई क्वेश्चनों में ये आया था कि हमारे पास जो इनिशियल वेलोसिटी है वो ज़ीरो है, या फिर इनिशियल जो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो है, या फिर हम कह सकते हैं u इक्वल टू ज़ीरो या फिर x naught equal to zero है, अगर कोई क्वेश्चन में आ जाता है तो क्वेश्चन तो और ईजी हो गया। ठीक है ना स्टूडेंट, वो क्या करेंगे हम इन, इन इक्वेशनों में उनकी वैल्यू पुट करेंगे और क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है ना स्टूडेंट, तो आपको आई होप आपको समझ आया होगा। अब हम करते हैं थोड़ा सा कि इसको प्रूव का कैसे किया गया हुआ है और जो आगे हम क्वेश्चंस करेंगे उसमें इसको कैसे यूज करना है, किस फॉर्म में यूज करना है, तो स्टूडेंट उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो स्टूडेंट जो हमारी फर्स्ट जो थ्योरम है वो क्या है कि let a particle moves along a straight line with initial velocity u and constant acceleration starting from origin. तो एक पार्टिकल है, कोई ऑब्जेक्ट है, वो एक मूव कर रही है स्ट्रेट लाइन में, तो वो स्ट्रेट लाइन में जब मूव कर रही है जो उसकी इनिशियल वेलोसिटी है और CONSTANT ACCELERATION है स्टार्टिंग फ्रॉम ओरिजिन, मतलब किसी ओ पॉइंट से या ओरिजिन से स्टार्ट कर रही है। If v is the velocity and x the displacement of the particle from the origin at time t, then v equal to u plus at, x equal to ut plus half at square, v square to v square equal to u square plus 2ax। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर x क्या है डिस्प्लेसमेंट, v क्या फाइनल वेलोसिटी, u क्या इनिशियल वेलोसिटी, a क्या एक्सेलरेशन, t क्या टाइम। और यहाँ पर देखना आपकी जो पिछले मैंने लिखाया था वहां पर मैंने यहाँ पर x नोट भी लिखाया था, लेकिन इस कंडीशन में क्या हमने x नोट क्या हमारी इनिशियल डिस्प्लेसमेंट है, तो हमने इसको इग्नोर किया, हमने इसको जीरो माना। ठीक है स्टूडेंट, अब इसको क्या हम प्रूव करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, आपको अच्छे समझाते हैं, आप क्वेश्चन नोट कर लो। तो यस स्टूडेंट, इसको हम प्रूव करते हैं, तो इसको लिखते हैं प्रूफ। सबसे पहले हम इसका डायग्राम बनाते हैं। ओके, तो स्टूडेंट मान लो कि ये ओ पॉइंट है और ये स्टार्टिंग पॉइंट है। ठीक है, यहाँ पर जो हमारी वेलोसिटी है वो है इनिशियल वेलोसिटी, जिसको मैंने आपको बताया था शुरुआत में कि u से करना है डिनोट। ओके, वो इस तरफ कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ओ मतलब ये ओ एक्स पोजीशन है, मतलब ओ एक्स के पाथ है, और जो मूव कर रहा है ऑब्जेक्ट वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है, ओ से लेके एक्स की तरफ, from O to X. Okay, कोई ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है। एक हम यहाँ पॉइंट सेलेक्ट करते हैं, इसको मान लेते हैं एट एनी पॉइंट, ठीक है, at time instantly time T. Okay, तो यहाँ मान लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारी वेलोसिटी है वो v है, फाइनल वेलोसिटी। अब क्या स्टूडेंट, ये हमारा डायग्राम बन गया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब हमें क्या है कि जो ये फर्स्ट पॉइंट हमें ये प्रूफ करना है, इसको हम करते हैं प्रूफ। हमें पता है कि एक्सेलरेशन क्या होता है। अगर हम बोलें कि एक्सेलरेशन क्या होता है तो change of velocity upon time, तो हम क्या लिख सकते हैं ऐसे, dv upon d t equal to a. यहाँ पर ए क्या है हमारा कांस्टेंट, मतलब एक्सेलरेशन क्या है हमारा कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा, सेम है। अब क्या स्टूडेंट, अगर इसको मैं वन मानूं, उसको इंटीग्रेट कर दूं both side with respect to t, तो मैं लिख देता हूं इंटीग्रेटेड वन, ओके, कि integrated equation one both side with respect to t. अब देखो आप कर लो इंटीग्रेट, और इनडेफिनेट इंटीग्रेट है ये एक्चुअली, कोई हमने डेफिनेट ही करना। Dv upon dt with respect to t a dt, a के हमारा कांस्टेंट हमने पहले यहाँ लिख लिया, तो ए को हमने कांस्टेंट को बाहर निकाल लिया। तो स्टूडेंट यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ देखो आप डी से डी टी से डी टी कट गया, और ये हमें पता है कि यहाँ क्या बच जाएगा, डी वी बच जाएगा। इंटीग्रेशन और जो डिफरेंशिएट आपस में एक दूसरे को काट देते हैं। तो यह स्टूडेंट जो इंटीग्रेशन और जो ये डिफरेंशिएट है आपस में एक दूसरे को काट देते हैं, क्योंकि यहाँ पर डी टी से डी टी कैंसिल हो गया, कट गया, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएट आपस में काट देंगे तो यहाँ बच जाएगा हमारा v, यहाँ बच जाएगा a, और यहाँ पर कुछ नहीं है तो क्या होता है integration with respect to t है तो t, और ये इनडेफिनेट इंटीग्रेशन है तो हम यहाँ लगाते हैं इंटीग्रेशन कांस्टेंट, वो क्या है c। ओके स्टूडेंट, तो हमारी एक इक्वेशन आ गई, इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू। अब हम क्या करते हैं कि एट एक कंडीशन लेते हैं इनिशियल कंडीशन और ये हमने कंडीशन क्यों लेंगे? हमें यहाँ पर सी की वैल्यू पता करनी है। आपको लग रहा है ना कि जो मैंने ऊपर लिखा है v equal to U plus A T इसमें से मुझे v, मेरा v भी आ गया है ए टी भी आ गया क्या रह गया है? U रह गया है यहाँ c आ रहा है। तो ज़ाहिर सी बात है हम c को चाहेंगे हटाना। तो स्टूडेंट जो इनिशियल कंडीशन होती है वहाँ क्या होता है कि जो टाइम होता है ना वो क्या होता है? ज़ीरो तो कोई चीज़ स्टार्ट ही नहीं हुई तो टाइम तो ज़ीरो है उसका। ठीक है फिजिक्स में। और अगर वहाँ टाइम ज़ीरो है और जो हमारी इनिशियल कंडीशन में जो हमारी वेलोसिटी होती है उसको हम बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी और इसको हम डिनोट करते हैं यू से। ओके स्टूडेंट हम इन दो वैल्यूज़ को इस सेकंड इक्वेशन में जो मैं लिखी इक्वेशन टू इसमें पुट कर देंगे। तो क्या बन जाएगा? V को हम क्या पुट करेंगे? U और t को अगर ज़ीरो पुट करते हैं यहाँ पर तो a into zero zero और ये क्या आएगा? C तो यहाँ पर हमारी जो c की वैल्यू है इक्वेशन वो क्या आ गई? U अब इस इक्वेशन में हम सेकंड में इसको पुट कर देते हैं। तो क्या आ गई हम यहाँ u अपना u put करते हैं c की जगह। ये आ गया v equal to U plus A T और ये हमारी एक इक्वेशन आगे जो रिक्वायर्ड है। ओके स्टूडेंट तो यहाँ तक आपको चल गया होगा पता आई होप अब जो हमारी सेकंड इक्वेशन है स्टूडेंट तो आप वो देखो, वो कैसे करनी है हमने। तो यस स्टूडेंट जो हमने अब सेकंड में ये प्रूफ करना है, हमें पता है यहाँ पर कि हमने अभी शो किया प्रूफ किया कि v equal to U plus A T तो हम लिख लेते हैं इक्वेशन को यहाँ पर। अब हमें पता है ये v क्या वेलोसिटी है वेलोसिटी क्या होता है? चेंज ऑफ़ डिस्टेंस लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे change of displacement upon time ठीक है तो इसको लिख सकते हैं हम। विद रिस्पेक्ट टू टाइम मतलब okay and U plus A T और इसको इक्वेशन को हम मान लेते हैं, ये हमारी वन इक्वेशन है इस कंडीशन में, वो, वो ये दूसरी वन इक्वेशन थी, ये दूसरी है। और इस इक्वेशन को वन को इसको हम with respect to T integrate करते हैं। Integrated both side with respect to T okay student same अब हम इसको हम इंटीग्रेट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टी तो यहाँ तो मैं कर देता हूँ आपके लिए और आगे अभी मैं कर रहा हूँ, लेकिन लास्ट में नहीं करूँगा, जो क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें डायरेक्ट करता रहूँगा। तो आपको ये याद करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा इसको। तो ये क्या है हमारा u? अगर हम u को विद रिस्पेक्ट टू टी करते हैं, u एक्चुअली यहाँ पर अभी अगर हम with respect to t integrate कर रहे हैं तो u हम क्या करेंगे कि कांस्टेंट है इस टाइम पे। ये तो हमारा है ही कांस्टेंट। ओके स्टूडेंट, तो इसको भी हम लिख लेते हैं टी और डी टी। अब देखो यहाँ पर वही जो पीछे वाला केस आ गया, डी टी से डी टी कैंसिल और इंटीग्रेशन डी टी और डिफरेंशिएट आपस में काट देते हैं एक दूसरे को, तो यहाँ आ जाएगा x इक्वल टू यू क्या है इस केस में कांस्टेंट, और अगर कुछ ना हो तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा टी, और ये ए क्या अभी कांस्टेंट है हमारा, और जो टी की इंटीग्रेशन करते हैं ओनली तो ये होता है टी स्क्वायर अपॉन टू। ठीक है स्टूडेंट, तो ये हो गया टी स्क्वायर अपॉन टू। और अगर हम, हमें पता है कि अगर हम इनडेफिनेट इंटीग्रेशन करते हैं तो हमारा एक कांस्टेंट आता है सी, या फिर हम कह सकते हैं सी डैश कह सकते हैं इसको, क्योंकि पीछे हमने केस पे सी लिया तो यहाँ पे सी भी कह सकते हैं, कोई बात नहीं, चलो हम सी ले लेते हैं, कोई बात नहीं, सी नहीं लेते, सी ले लेते हैं। ठीक है, अब क्या स्टूडेंट, जैसे हमने वहां पर इनिशियल कंडीशन ली थी, यहाँ पर भी हमने एक इनिशियल कंडीशन लेनी है कि एट इनिशियल कंडीशन। और स्टूडेंट जो इनिशियल कंडीशन होती है वहाँ क्या होता है हमारा, एक तो t इक्वल टू जीरो होता है, ओके, और एक क्या होता है स्टूडेंट हमारा कि जो ये x होता है, x क्या होता है, x ही में जीरो होता है डिस्प्लेसमेंट। जब वो इनिशियल कंडीशन को जो कोई मूव ही नहीं करी तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, जीरो होगा हमारा। तो यहाँ हमने यही पुट करना है। तो x को अगर हम जीरो पुट करते हैं इस इक्वेशन में और t को जीरो पुट करते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा। और आई एम सॉरी स्टूडेंट, थोड़ा सा लगता है मैं कहीं कुछ मिस कर रहा हूँ, नहीं ठीक है। अब क्या है, जो ये यहाँ पर भी t है, यहाँ पर मैं जीरो पुट करूंगा तो ये भी जीरो हो जाएगा। यहाँ c की वैल्यू क्या आ गई हमारी, c की वैल्यू आ गई जीरो, तो यहाँ लिख देते हैं c equal to zero. Okay student, यहाँ पर मैं c की वैल्यू पुट करता हूँ तो मेरे पास जो आंसर आता है, क्या मेरे पास इक्वेशन बनती है, वो होता है u t plus half a t square, और जो सेकंड इक्वेशन हमने यहाँ पर प्रूफ कर ली है। अब स्टूडेंट जो भाई थर्ड इक्वेशन हमने वो प्रूफ करनी है, ठीक है स्टूडेंट, तो हम देखते हैं इसको भी। तो स्टूडेंट हमारी जो थर्ड इक्वेशन हमने ये है कि हमने प्रूफ करनी है। तो यहाँ पर हम प-, देखेंगे कि एक्सेलरेशन क्या होता है। पहले तो हमने जो पहले हमने पढ़ा कि change of velocity with respect to time, ठीक है, टाइम भी चेंज हो रहा है और वेलोसिटी भी चेंज हो रही है, इसको हम एक्सेलरेशन, यहाँ ए क्या है कांस्टेंट, तो मैं बार बार नहीं लिखता कांस्टेंट को। अब क्या स्टूडेंट जो ये dt है, हमें पता है जो ये dt है, जो हमारा जो हमने dt अभी कराया, तो यहाँ थोड़ा कर देता हूँ। dt क्या होता है, अगर हम देखें, अगर आपको कुछ याद हो तो जो dv हमारा होता है वो होता है dx upon dt, या हम कह सकते हैं एम सॉरी v होता है हमारा, जो वेलोसिटी होती है वो होता है dx upon dt।
तो क्या होता है ये change of distance upon time. I am sorry, यहाँ डिस्टेंस नहीं बोलेंगे हम, डिस्प्लेसमेंट बोलेंगे, क्योंकि ये vector quantity velocity, change of displacement with respect to time. तो स्टूडेंट अगर मैं यहाँ से मैं डी टी निकालूं तो ये डी टी क्या आएगा हमारा, डी एक्स अपॉन वी। ये अगर मैं इसकी वैल्यू यहाँ पुट कर दूँ तो क्या आएगा, तो यहाँ आएगा d v upon d x equal to a. Okay student, और यहाँ पर मैं ये डी एक्स को उस साइड भेज दूँ तो ये बन जाएगा v d v equal to a d x. ठीक है स्टूडेंट, तो इसको मैं थोड़ा साथ ही कर देता हूँ, यहाँ थोड़ा सा मैं गैप बना लेता हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर मैं कोशिश कर दूँ आपको चलता रहे पता साथ साथ। अब क्या स्टूडेंट हमारा यहाँ पर क्या देखो आप, अब वी डी वी आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको इंटीग्रेट करता हूँ बोथ साइड, इसको मैं मान लेता हूँ वन मान लेता हूँ। तो मैं कहता हूँ कि इंटीग्रेट वन बोथ साइड। तो यहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर कोई वेरिएबल के साथ के रिस्पेक्ट में हम जैसे इंटीग्रेट नहीं करेंगे, जैसे कि लास्ट टाइम हमने टी के रिस्पेक्ट में किया था इन दोनों केसों में, यहाँ हम जो जो उसके हैं उसके रिस्पेक्ट में करेंगे। अगर v है तो v के रिस्पेक्ट में करेंगे, अगर यहाँ पर x है तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे। तो यहाँ पर हम करते हैं d v equal to a क्या कांस्टेंट हमारा पता है डी एक्स। ओके, अब क्या प्लस सी भी लगा लेते हैं हम क्योंकि कांस्टेंट हम कर रहे हैं। और स्टूडेंट ये क्या है, अगर v है और वो उसको हम अगर v के रिस्पेक्ट में अगर करें इंटीग्रेशन तो आएगा v स्क्वायर अपॉन टू, जाहिर सी बात है। और अगर यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में करते हैं इंटीग्रेशन हम, तो यहाँ आता है ए एक्स, ओके, और यहाँ आता है प्लस सी। ओके स्टूडेंट, अब ये मैं टू को या फिर मैं ऐसा करता हूँ थोड़ा सा इसकी कंडीशन कर लेता हूँ, at, at initial condition, at initial condition. Okay student, तो एट जो, एट इनिशियल कंडीशन तो हमारा जो t हो, मतलब जो x है, यहाँ पर t तो है नहीं अभी, तो ये x क्या होता है तो हमारा जीरो होता है, जो इनिशियल कंडीशन में होता है x क्या होता है हमारा जीरो, और जो v होता है या फिर हम क्या ले वो क्या होता है u होता है। ये हमें पीछे भी कर चुके हैं तो आपको अब याद रहना चाहिए। तो यहाँ पर जहाँ पर v है हम यहाँ पर u पुट कर देंगे, एंड जहाँ x है वहाँ जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा प्लस c। तो c की वैल्यू स्टूडेंट क्या आ गई हमारी u स्क्वायर अपॉन टू। तो इस c की वैल्यू को हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा रिक्वायर्ड इक्वेशन कि v स्क्वायर अपॉन टू। तो यस स्टूडेंट, हमने अब क्या करना है कि जो ये इक्वेशन में जो इसकी वैल्यू है c की हमने यहाँ पुट करनी है, तो यह आएगा v square I am sorry, ये मार्कर थोड़ा रुक रहा है, a x plus u square upon two. Okay student, आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा आई होप। और उसके बाद जो हमने ये प्रूफ करना है, तो अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम थोड़ा एलसीएम ले लेते हैं या फिर इसको इस तरफ ले लेते हैं। हम ऐसे करते हैं कि यू स्क्वायर वाले को एक तरफ ले लेते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम यू स्क्वायर वाले को एक तरफ लेते हैं तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा अपॉन टू। वीडियो में आ रहा है ये? तो यस स्टूडेंट, हमने ले लिया v square minus u square upon two, ऐसा कुछ हो गया। अब इसको ही अगर हम टू को उस साइड भेज दें और यू को उस साइड भेज तो ये बन जाएगा v square equal to u square equal to two a x. Okay student, तो यहाँ तक हमारा प्रूफ हो चुका। अब हम आगे क्या करने वाले हैं, ये तो हमने पढ़ ली है एक्सेलरेशन, ठीक है। अब हम आगे पढ़ते हैं रिटार्डेशंस। वो क्या है कि हम एक्सेलरेशन को अगर बैकवर्ड रिवर्स यूज करते हैं, तो जैसे हमने गाड़ी देखी होगी कई बार, अगर हम, हमने पीछे जाना हो तो हम कार्स वगैरह में क्या करते हैं उसको, या फिर ऑटो वगैरह में हम बैक करते हैं। तो आपने देखा होगा ना ये कि कई लोग बैक करते हैं, तो वो आप पढ़ेंगे रिटार्डेशंस कि वो बैक जा रहा है, जो एक्सेलरेशन वो ऑपोजिट डायरेक्शन में यूज कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं रिटार्डेशंस। तो उसकी भी तीन इक्वेशंस है, उसका भी हम प्रूफ देखेंगे, तो उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो यस स्टूडेंट, जो हमने पीछे अभी लास्ट में थ्योरम करी प्रीवियस, उसका रिमार्क है कि if a is the retardations of particle, तो आपको मैंने रिटार्डेशन, जो रिटार्डेशन का जो मीनिंग वो समझा दिया है अभी। देन वो replace by a by minus a. तो रिटार्डेशन क्या होता है मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ कि अगर हम रिवर्स यूज कर रहे हैं एक्सेलरेशन को, उसको हम क्या बोलते हैं रिटार्डेशंस। तो अगर उस, उसमें क्या करना है कि वो रिवर्स यूज कर रहे हैं तो ऑपोजिट डायरेक्शन है, तो ए को हम जो एक्सेलरेशन को माइनस ए से रिप्लेस कर देंगे इन फॉर्मूला जो हमने पढ़े हैं अभी तक। तो वहाँ क्या हो जाएगा, देखो v equal to u minus a t, x equal to u t minus half a t square and v square equal to u square minus two a x. ठीक है स्टूडेंट, तो इसको अब हम क्या करते हैं एक एक करके प्रूव करते हैं। तो अब प्रूव करते हैं फर्स्ट। तो स्टूडेंट्स का जो प्रूफ है वो क्या है, वो जो हमने पीछे किया वो सेम है, बस वहाँ पर क्या करना है, हमें ए को हमने माइनस ए से रिप्लेस करना है। जितने भी हमने थ्योरम वन के जो प्रूफ किए हैं, तीन जो हमारी इक्वेशन थी। अब क्या करना स्टूडेंट, तो उसको हम नहीं करते क्योंकि टाइम थोड़ा ज़्यादा लेक्चर लॉन्ग हो जाएगा, तो आप, आप उसको खुद कर लेना। आप जो लास्ट इक्वेशन, जो लास्ट हमने थ्योरम करी उसमें जहाँ पर ए, ए था वहाँ पर माइनस ए कर देना, आपको ये प्रूफ मिल जाएगा। तो हम पहले करते हैं कोर वन। तो कोर वन में क्या है हमारा स्टूडेंट, एवरेज वेलोसिटी हम लिखते हैं एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज किसकी है वो, ये जो एवरेज वेलोसिटी कोई ऑब्जेक्ट की है कि कोई ऑब्जेक्ट है वो मो-, अ, मोशन में है, तो उसकी average velocity in any inter-, in any interval, in any interval is equal to is equal to, ठीक है, कि average velocity in any interval is equal to the velocity at the middle point of the given interval. The velocity at the given, I'm sorry, middle point, middle point in any interval. तो स्टूडेंट हम जैसे एवरेज की बात कर रहे हैं तो हम मानते हैं कि कोई अगर मान लो ए से बी पॉइंट पे कोई चीज़ मोशन में है, तो अगर वो जो डिस्टेंस है ए और बी के बीच में कम से कम अगर मान लो छः मीटर है, तो अगर हम चाहें उसकी जो अगर एवरेज हम वेलोसिटी निकालनी चाहें तो जो एवरेज वेलोसिटी होगी, अगर जो उसकी वेलोसिटी थ्री सेंटीमीटर पे होगी, उसकी जो दो हमारे ए और बी पॉइंट का जो मिडल पॉइंट है three centi, I am sorry three metre में जो वेलोसिटी होगी उसकी क्या होगी, वो एवरेज वेलोसिटी होगी। तो स्टूडेंट्स को हम करते हैं कि हमें पता है कि एवरेज वेलोसिटी क्या, क्या फॉर्मूला होता है एवरेज वेलोसिटी का, equal to distance upon time. Okay, distance को हम यहाँ पर यूज करेंगे एक्स से, मतलब डिनोट करेंगे, और टाइम को टी से करेंगे डिनोट। अब स्टूडेंट हमने एक्स की जो वैल्यू है वो हमने पीछे निकाली हुई है, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं एक्सेलरेशन वाले की, ना कि हम रिटार्डेशन वाले की यूज कर रहे हैं। तो इसका हम फॉर्मूला यूज करेंगे। तो अगर हम एवरेज वेलोसिटी यहाँ पर निकालें तो आपने जो अभी नोट किया है तो उसमें देखना है एक्स की वैल्यू क्या है। तो एक्स की वैल्यू यही है, बस बीच में प्लस है, तो यहाँ पर कर देंगे plus half A T square upon T. Okay student, तो थोड़ा ये आ रहा है तो इसको थोड़ा हम सेट कर लेते हैं। <coughs> तो यस स्टूडेंट, तो ये हो गया एवरेज वेलोसिटी। अब इसको हम डिवाइड कर, देखो यहाँ पर यू के साथ टी है तो यहाँ से टी से टी कट जाएगा, यहाँ पर भी हाफ ए टी, यहाँ पर टी स्क्वायर है तो यहाँ से, तो यहाँ पर भी टी से टी के साथ टी कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एवरेज वेलोसिटी क्या आएगा हमारा, average velocity equal to U plus half A T. Okay student, तो ये हमारा आ गया एवरेज वेलोसिटी। और उसके बाद हम करते हैं कोर टू। तो जो कोर टू है तो वो क्या है स्टूडेंट कि average velocity in an interval, average velocity in an interval, in an interval is equal to mean of initial and final velocity, is equal to mean of initial and final velocities. Okay student, तो यहाँ पर ये बात कर रहे हैं कि जो एवरेज वेलोसिटी है इन एन इंटरवल, जो कोई गिवन इंटरवल में, वो क्या है, जो मीन है किसका, इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी का। तो यहाँ हम लिखेंगे average velocity okay equal to, तो हमने क्या बात करी यहाँ पर, तो पहले हम देखते हैं इससे हम ये प्रूव करते हैं। तो ये क्या हम निकाला, u plus half a t. Okay student, अब इसको हम थोड़ा और थोड़ा सॉल्व करते हैं, तो इसको थोड़ा हम वहाँ यूज़ कर ले। तो यहाँ तक तो हमने पीछे किया और समझ आ गया। अब देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर टू के साथ हम इसका एलसीएम लेते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, हम कह सकते हैं इजी लैंग्वेज में। तो ये कुछ ऐसा आ गया, देखो टू, ठीक है ना, हमने क्या करा, कुछ नहीं किया, टू है मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे एलसीएम ले लिया उसका टू, मतलब कुछ एलसीएम टाइप कर दिया हमने। अब ये टू, जो यू है वो टू टाइम्स है, तो उसको ऐसे लिख सकते हैं हम। ओके स्टूडेंट, और u plus ए टी जो हमने पहले इक्वेशन पढ़ी थी, जैसे ये वाली, बस यहाँ पर प्लस कर दो u plus ए टी, तो क्या हो जाएगा v, तो वो जो u plus v upon two, तो जो हमने कंडीशन लिखी थी कि जो एवरेज वेलोसिटी है in an interval is equal to mean of initial and final velocity, तो मीन क्या है of initial and final velocity. ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमने यहाँ पर ये कर लिया प्रूफ जो हमने बात लिखी थी। अब जो हमारी कोड थ्री है स्टूडेंट, वो देखते हैं क्या है। तो ये लास्ट को, इसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। Displacement in nth second, displacement in nth second is u, is u plus half, uh, is u plus half two n minus two n minus one a. तो ये हमने स्टूडेंट एक्चुअली क्वेश्चन नहीं बनाता है इसको मैं, तो ये हमने अप्रूव करना है कि डिस्प्लेसमेंट इन एनथ सेकंड, मतलब कोई टाइम है एनथ, एनथ इंटरवल है, उसमें हमने ये प्रूव करना है कि u plus half two n minus one. ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ हम लिखते हैं कि displacement Displacement in nth second equal to, इसका है displacement in first n second, displacement in first n second minus displacement in first n minus one second. Okay student, तो हमने यहाँ क्या लिखा है, जो displacement in n second equal to displacement in first n second, या फिर हम डॉट पा देते हैं कि आप चल जाए पता, कोमे पा देते हैं यहाँ पर इन्वर्टेड कोमे, और minus displacement in first n minus one second. ठीक है स्टूडेंट, हमने क्या करना है, इस, इस इक्वेशन में इस, इस, इस इक्वेशन को हमने यहाँ यूज करना है। तो मैं लिख लेता हूँ, तो displacement in n second, first n second तो यही आएगा same, u plus half two n minus one n first n minus one second. तो हमने क्या करना है, जहां पर एन है वहां एन माइनस वन कर देना बस, minus u plus, uh, u plus half two n minus one. तो इसको हम थोड़ा दूसरी टाइप की ब्रैकेट पा लेते हैं, माइनस वन ए। इसको हम सॉल्व करते हैं स्टूडेंट, ठीक है, तो इसको हम सॉल्व करते हैं अब। U प्लस देखो हाफ है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो यहाँ रह जाएगा एन, यहाँ रह जाएगा माइनस वन बाई टू। ठीक है स्टूडेंट, थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ, I am sorry, I am sorry student, मेरे माइंड से निकल गया, ये तो हमने प्रूव करना है, ठीक है ना, तो मैंने इसको यहाँ यूज़ कर लिया। तो आपने क्या करना है, जो डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला है वो यूज़ करना है, जो एक्स वाला फॉर्मूला है कि डिस्प्लेसमेंट ये कितने सेकंड में, एन सेकंड में क्या होगा और एन माइनस वन सेकंड में क्या होगा। तो स्टूडेंट यहाँ हम लिख लेते हैं कि जैसे एन सेकंड है तो वहाँ क्या होता है, उसका जो फॉर्मूला क्या होता है, x equal to U T minus half A T. मैं लिख-, मैं थोड़ा लिख देता हूँ, x equal to U T plus half A T square. ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर जो टी है यहाँ पर क्या दिया हुआ है, एन है, तो एन टाइम है ना यहाँ पर एन सेकेंड, तो यहाँ पर मैं पुट कर लेता हूँ U N plus half A N square, पीछे माइनस है। अब यहाँ पर जो टी है वहाँ क्या हम, हम क्या पुट कर देंगे, एन माइनस वन, तो U N minus one plus half, इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं close, and, uh, A n minus one का होल स्क्वायर ठीक है स्टूडेंट इसको हम सॉल्व करते हैं अब। इसका आएगा यू एन का यू एन इसका plus half A n square ठीक है स्टूडेंट और ये क्या हो जाएगा माइनस देखो यू एन करेंगे तो ये यू एन आ जाएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पर आएगा प्लस यू और यहाँ पर आएगा स्टूडेंट यहाँ माइनस हो जाएगा पहले और one upon two A n. तो इसको पहले हम सॉल्व कर लेते हैं, अंदर कितना आएगा? माइनस लिख के यहाँ पर हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आएगा वन अपॉइंट टू हम बाहर निकालते हैं कॉमन एंड ए ए को भी हम बाहर निकाल लेते हैं, यहाँ माइनस लिखते हैं। तो ये आएगा student n square minus plus one minus two n. Okay student तो ये आ गया। अब अंदर हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो ये आ गया हमारा student u n plus half A n square minus u n plus u. अब देखो यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है तो minus n square a upon two minus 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 plus minus minus a upon two minus minus plus two से टू कैंसिल और ये हो जाएगा ए एन। ओके स्टूडेंट तो देखो यहाँ पर कुछ कट रहा है यहाँ पर, देखो यू एन के साथ यू एन कैंसिल हो रहा है, ठीक है, यू एन के साथ यू एन कैंसिल हो गया, one upon two A n square के साथ कुछ हो रहा है cancel, one upon two A n square ये भी हो गया। ओके, क्या बच गया यहाँ पर, यहाँ यू बच गया एक और एक बच गया ए एन और माइनस ए अपॉन टू, तो u minus a upon two plus a n. ठीक है स्टूडेंट, तो अब देखो अब हमने क्या करना है स्टूडेंट, देखो यहाँ से जो ये इक्वेशन है यहाँ से हम कर लेते हैं इसको, इसको इक्वल लिख के। अब ये जो हम इन दो इक्वेशन में ए हम निकाल लेते हैं कॉमन, तो ये आएगा u plus u plus अब देखो यहाँ पर हमने क्या करा कि टू से मल्टीप्लाई कर दिया ऊपर, तो इसको थोड़ा मैं एक स्टेप और कर लेता हूँ ज़्यादा, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। तो two A n minus a upon two कुछ ऐसा हो गया। अब इसके बाद हम यहाँ निकालते हैं कॉमन, तो स्टूडेंट यहाँ देखो अब क्या हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पर यू का यू रहेगा, यहाँ से हमने क्या करा ए निकाल लिया कॉमन, फिर two n minus one a upon two. Okay student, तो ये हमने यही प्रूफ करना था, तो ये हमारा प्रूफ हो चुका। तो यहाँ हम इसको कर देंगे ऐसे करके। ओके स्टूडेंट, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा आई होप। अब अब हम करते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, यहाँ इस लेक्चर को हम यहीं एंड करते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं हम इसके क्वेश्चन आंसर, और हम इसकी पूरी सीरीज करेंगे क्वेश्चन आंसर की जितने भी हैं इससे रिलेटेड। ओके स्टूडेंट, तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। और अगर आपको इस, ये वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो और कुछ अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड इसको शेयर भी करना अपने कॉलेज फ्रेंड, अपने स्कूल फ्रेंड के साथ। और अगर आपको न्यू वीडियोस की जो अपडेट चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, ठीक है स्टूडेंट। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन के साथ जिसके हैं रिलेटेड। तो good bye, have a nice day.